केबिनेट मंत्री विशन सिंग चुफाल ने आज हलदुआनी के मैडिकल कॉलिज में डियाडियो द्वारा बनाए जा रहे पास्सो बैट के कोविड अस्पताल का निरिक्षण किया। के जाते हैं उनकी रिपूर्ट आने में देरी हुजाती हैं लिहाजा मैडिकल कॉलिज के अधुकारी से बात करने के बाद यह तैह हुआ है कि पितोर अगर्ड और बागेज़र की सेंपल रिपोर्ट लगभग तीसरे दिन मिल जाएगी। बाहर का काम भी नहीं हो पाया था अंदर जोड़ा सा लेवरों को आने में प्रिसानी हुए। इसे पहली तारिक तक जो रिपोर्ट आ रही है जो कर जाए संस्ता था उनसे भी बात कि और विज्वाग के अधिकारी उसे भी बात ही तो इनका कहना है कि भाई पहली तारिक तक है कंप्लीट हो जाए कि जल संस्तान के त्वरा भी जलता नहीं की गई है जबकि राजी सरकार को जलवा बिजली दो दोने लेनी चाहिए थी देखो इस समय बिजली का भी पानी की ज़रूत दोनी की ज़रूत है क्योंकि होस्पिटल के अंदर का पानी और बिजली जब होगे तबीतों काम आगे बढ़ेगा तो इसके लिए जो अभी बैट करेंगे कि पानी के कमी है तो उसको भी तुरन्द दूर किया जाए कि समश्या का और बिजली की समश्या का अब डॉक्टर को कि इस मैं हमारे पहाड़ों में देखा कहीं कमी नहीं है कि जहां पर डॉक्टर आ पर अच्छे यह लिए डॉक्टर यहां पर बेगें तो यहां पर जो मुख्य देशी था यहां पर आने का मेरा मुख्य देशी था कि यह अमारा सारा कुमाओं का लोड सारा सुचला तिवाली पर यहां पर पड़ता है एक मात्र अप्सटल यह है मैं बागे सवर जन्पद पर और परबारी होने के नाते जो आपर टेस्टिंगि होती है वह टेस्टिंग हमारे से लगते हैं कि पॉसरे दिन तक ट्सकर जो एसलिए यह एंब किर्प कर दो प्रवाले प्रवाले बेजते थे तो इन पर पहुंचती थी अब यह तै हुआ है कि प्राता जब यहां पर गाड़ी पहुंचे तो दूसरे दिन यहां से मेंटिर को उसके केस्टिंग पहुंच जाएगी उसको सिर्फ पोटर्व के बाद यह